स्मार्टफोन्स जो कि आजकल हर वक्त लोगों के साथ ही रहते हैं, सोते उठते बैठते, ये hackers के लिए एक चलता फिरता tracking डिवाइस की तरह ही है। सोशल इंजीनियरिंग टूल्स, hacking आदि का यूज़ करके डिवाइस की एग्जैक्ट जीपीएस Location को ट्रैक किया जा सकता है। कैसे, आइए जानते हैं इसके बारे में कि ये ट्रिक्स किस तरह से वर्क करती है और ये आपके काफ़ी काम भी आ सकती है, जिससे किसी क्रिमिनल, स्कैमर या कोई ऐसा व्यक्ति जिसने आपके साथ फ्रॉड किया है या आपको कोई इंटरनेट पर बार बार परेशान कर रहा है, उसकी Location जानने के लिए आप इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं और हो सकता है कि आपको उसकी Location मिल जाए और आप उसको जेल की हवा खिला सकें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आप सभी देख रहे हैं TechChip YouTube चैनल। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही है। ये पूरा डेमो मैं अपनी डिवाइस पर दिखा रहा हूँ, तो आप इसका किसी भी इलीगल एक्टिविटीज़ या गलत तरीके से बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। तो आज के वीडियो में मैं आपको Location tracking के सोशल इंजीनियरिंग टूल seeker के बारे में बताऊंगा। ये एक सिंपल Location कैप्चरिंग का टूल है जो कि फेक पेजेस का यूज़ करके टारगेट से Location परमिशन के लिए पूछता है और ये टूल ब्लैक आर्च की रेपो पर भी है, तो आप इसको ब्लैक आर्च पर डायरेक्ट ही इंस्टॉल कर सकते हैं। आप इस टूल की मदद से जीपीएस Location के अलावा और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को कैप्चर कर सकते हैं, जैसे कि डिवाइस का model, operating system, number of CPUs या जीपीयूज़, डिवाइस की पब्लिक और लोकल आईपी आप इससे पता लगा सकते हैं। तो इस टूल को यूज़ करना काफ़ी आसान है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम इसको अपने सिस्टम पर इंस्टॉल करेंगे। यहाँ से मैंने इसका यूआरएल कॉपी कर लिया है। उसके बाद ओपन कीजिए अपना टर्मिनल और आप इस टूल को जहाँ भी क्लोन करना चाहते हैं उस फोल्डर पर आ जाइए और यहाँ पर कमांड लगाइए गिट क्लोन और जो आपने यूआरएल कॉपी किया है उसको आप यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद एंटर प्रेस कीजिए तो ये टूल आपके सिस्टम पर क्लोन हो जाएगा। जब ये क्लोन हो जाए तो आप इस फोल्डर के अंदर आ जाइए। तो आपको इस फोल्डर के अंदर एक स्क्रिप्ट मिलेगी इंस्टॉल डॉट एस एच नाम से। आप इस स्क्रिप्ट की मदद से जो भी इस टूल के लिए ज़रूरी पैकेजेस हैं उनको अपने सिस्टम पर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसको एग्जीक्यूट कराने के लिए आप पहले इसको एग्जीक्यूटिव परमिशन दे दीजिए। इसके लिए आप कमांड लगा दीजिए C H mod plus X और स्क्रिप्ट का नाम इंस्टॉल डॉट एस एच। तो यहाँ पर इसको परमिशन पहले से ही मिली हुई है, तो यहाँ पर मैं इसको डायरेक्ट ही रन करा देता हूँ। ये देखिए, ये स्क्रिप्ट यहाँ पर रन हो रही है। तो इस टूल के लिए मेनली आपके सिस्टम के अंदर पाइथन थ्री और पी एच पी इंस्टॉल होनी चाहिए। तो इनमें से कोई भी पैकेजेस आपके सिस्टम के अंदर मिसिंग है तो वो सभी पैकेजेस आपके सिस्टम पर ऑटोमेटिक ही इंस्टॉल हो जाएंगे। ये देखिए, ये सारे पैकेजेस मेरे पास पहले से इंस्टॉल्ड हैं और आप इसका इंस्टॉल लॉग भी यहाँ पर देख सकते हैं। यदि इसमें कोई एरर आया है तो आप इसको यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अब इसके बाद हम यहाँ पर इस टूल को रन करा सकते हैं। इसके लिए आपको ये स्क्रिप्ट को रन कराना होगा। इसके लिए आप यहाँ पर कमांड लगा दीजिए पाइथन थ्री और स्क्रिप्ट का नाम। यहाँ पर मैं इसको डायरेक्ट ही रन करा देता हूँ। तो सबसे पहले हम इसकी हेल्प चेक कर लेते हैं कि हमें यहाँ पर कौन कौन से ऑप्शन मिलते हैं और कौन सा ऑप्शन क्या काम करता है। ये देखिए, आप यहाँ पर इन ऑप्शंस का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि हाइफन के, ये के एम एल फाइल के लिए है जिसको कि आप गूगल अर्थ पर इंपोर्ट करा सकते हैं। हाइफन पी ये पोर्ट के लिए है कि आप वेब सर्वर को कौन से पोर्ट पर रन कराना चाहते हैं। ये डिफ़ॉल्ट में पोर्ट नंबर 8080 का यूज़ करता है। आप इस ऑप्शन की मदद से इस पोर्ट को चेंज भी कर सकते हैं।
तो अभी यहाँ पर मैं इसको डायरेक्ट ही रन करा देता हूँ इसके डिफ़ॉल्ट पोर्ट पर ही। ये देखिए अभी यहाँ पर ये रन हो चुका है। तो आपको यहाँ पर ये पांच टेम्पलेट मिलेंगे, near you, Google Drive, WhatsApp, Telegram और जूम नाम से। तो आप इन टेम्पलेट्स का अपने टारगेट के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं व्हाट्सअप का यूज़ कर रहा हूँ। इस टेम्पलेट के अंदर एक फेक व्हाट्सअप का ग्रुप बनेगा। तो आप यहाँ पर अपने ग्रुप का नाम सेट कर सकते हैं कि आपको व्हाट्सअप ग्रुप का नाम क्या शो करना है। तो यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया TechChip हैक्स। इसके बाद आप यहाँ पर अपनी फेक ग्रुप की एक डीपी सेट कर दीजिए कि आप यहाँ पर ग्रुप के लिए कौन सी इमेज का यूज़ करना चाहते हैं जो कि वहाँ पर डिस्प्ले होगी। जैसे कि मेरे डेस्कटॉप पर TechChip का लोगो पड़ा हुआ है, मैं यहाँ पर इसी का यूज़ करूँगा। तो आप अपनी कोई भी इमेज का यहाँ पर पाथ सेट कर दीजिए, या आप यहाँ पर इस इमेज को डायरेक्ट ही seeker फोल्डर के अंदर मूव कर दीजिए। फिर आप यहाँ पर इसका डायरेक्ट नाम ही सेट कर सकते हैं, आपको पूरा पाथ टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने इस अपने लोगो को seeker फोल्डर के अंदर मूव कर दिया है और यहाँ पर मैंने अपनी इमेज का नाम भी टाइप कर दिया है T C logo dot P N G. उसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए तो यहाँ पर एक पी एच पी का वेब सर्वर स्टार्ट हो जाएगा पोर्ट नंबर 8080 पर। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि आप इस पोर्ट को चेंज भी कर सकते हैं हाइफन पी ऑप्शन की मदद से। तो अभी यहाँ पर ये क्लाइंट के लिए वेट कर रहा है, पर अभी यहाँ पर ये केवल लोकल नेटवर्क पर ही वर्क करेगा। यदि आप इसको इंटरनेट पर यूज़ करना चाहते हैं अपने लोकल नेटवर्क से बाहर, तो इसके लिए भी कई मेथड्स हैं। जैसे कि आप यहाँ पर एन जी रॉक का यूज़ कर सकते हैं, पर यहाँ पर मैं एन जी रॉक का यूज़ नहीं करूँगा। मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा cloudflare tunnel का। इस टनल की बाइनरी को आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं या आप इसको डायरेक्ट ही अपने सिस्टम पर इंस्टॉल भी कर सकते हैं। तो cloudflare tunnel को कैसे इंस्टॉल करते हैं, इसका कैसे यूज़ करते हैं, इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है। इसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो की लिंक आपको आई बटन पर दिख रही होगी, तो आप इसको बाद में चेक कर लीजिएगा। तो अभी ये बाइनरी मेरे डेस्कटॉप पर सेव है, तो मैं अपने डेस्कटॉप पर आ जाता हूँ। वैसे मैंने इसको अपने सिस्टम पर इंस्टॉल भी किया हुआ है, पर यहाँ पर मैं इसके अभी बाइनरी का यूज़ कर रहा हूँ। तो अभी हम यहाँ पर ऑप्शन लगाएंगे डैश डैश यू आर एल, और उसके बाद आप यहाँ पर अपने लोकल वेब सर्वर का यू आर एल यहाँ पर टाइप कर दीजिए। जैसे कि हमारा ये web server port number 8080 पर रन हो रहा है, तो वो यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया है। उसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए तो यहाँ पर cloudflare का एक क्विक टनल स्टार्ट हो जाएगा और आपको यहाँ पर एक यू आर एल मिल जाएगा। अभी इस यू आर एल की मदद से आप अपने लोकल वेब सर्वर को इंटरनेट पर वर्ल्ड वाइड कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। पर अभी आप सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी लिंक पर कोई क्यों क्लिक करेगा, तो यहाँ पर काम आएगी आपकी सोशल इंजीनियरिंग। और रही बात इस लिंक की, तो आप इस लिंक को सॉर्ट करने के लिए शॉर्टन यूआरएल सर्विस का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि बिटली का। आप इसकी मदद से इस यूआरएल को सॉर्ट कर सकते हैं और इसको बाद में ट्रैक भी कर सकते हैं कि उस पर क्लिक किया गया है या नहीं। या आप यहाँ पर ग्रेविफाई आईपी लॉगर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसकी मदद से भी आप एक शॉर्ट यूआरएल जनरेट कर सकते हैं और आपको यहाँ पर और भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिलेगी। यदि मान लीजिए टारगेट लोकेशन परमिशन को अलाउ नहीं भी करता तो अभी आपको यहाँ पर और भी काम की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ग्रेविफाई लॉगर में आपको किस तरह की इन्फॉर्मेशन मिलेगी, इसका कैसे यूज़ करते हैं, इसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है। आप इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, आपको यहाँ से काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। तो अभी मैं बताता हूँ कि जैसे ही टारगेट इस लिंक को ओपन करेगा तो वहाँ पर किस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा और हमें किस तरह की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिलेगी। तो मैं इस लिंक को अपने android device पर ओपन कर रहा हूँ फायरफॉक्स ब्राउज़र में, और ये देखिए यहाँ पर हमारा वेब सर्वर ओपन हो चुका है जो कि व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कराने के लिए जैसा एक्ट कर रहा है।
हमने यहाँ पर जो भी ग्रुप का नाम और डीपी सेट की थी वो यहाँ पर शो हो रही है। तो जैसे ही यहाँ पर टारगेट इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्लिक करेगा तो यहाँ पर लोकेशन परमिशन के लिए पूछेगा और जैसे ही यहाँ पर टारगेट लोकेशन परमिशन को अलाउ कर देगा तो उसकी करंट लोकेशन कैप्चर होकर हमारे पास आ जाएगी और उसके पास ये मैसेज डिस्प्ले होगा कि ये ग्रुप फुल हो चुका है। पर जब तक हमारे पास काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हो चुकी होगी, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर डिवाइस के लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड कैप्चर हो चुका है। आप यहाँ पर इसकी एक्यूरेसी भी देख सकते हैं कि ये कोऑर्डिनेट्स कितने एक्यूरेट हैं, कितनी मीटर की ये रेंज में है, वो आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाएगी। इसके अलावा आपको यहाँ पर गूगल मैप की भी लिंक मिल जाएगी, जिसको ओपन करके आप उसके लोकेशन को अपने ब्राउज़र पर देख सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर ये लोकेशन ओपन हो चुकी है। तो मैंने अपनी डिवाइस को जोधपुर के उम्मीद भवन में भेजा हुआ है। <laughs> यानी कि यहाँ पर मैंने ये डेमो दिखाने के लिए अपनी डिवाइस के अंदर एक फेक लोकेशन सेट की हुई है, जो कि यहाँ पर डिस्प्ले हो रही है। ये मेरी एक्यूरेट लोकेशन नहीं है, मैंने यहाँ पर डेमो के लिए इसको सेट किया हुआ है। पर नॉर्मली लोग ऐसा नहीं करते, तो आपको यहाँ पर लोकेशन मिल जाएगी। इन केस लोकेशन एक्यूरेट भी नहीं है तो भी आपको यहाँ पर और भी कई इन्फॉर्मेशन मिलती है, जैसे कि आप यहाँ पर उसका आईएसपी की इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, उसकी कंट्री, स्टेट, सिटी आपको यहाँ पर दिख जाएगी। उसके अलावा वो कौन से इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का यूज़ कर रहा है वो भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। यदि यहाँ पर टारगेट इंटरनेट के लिए मोबाइल नेटवर्क की बजाय कोई ब्रॉडबैंड या फाइबर का यूज़ करता है तो यहाँ पर उसकी सिटी भी एक्यूरेट आएगी। इसके अलावा यहाँ पर डिवाइस की इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी कि वो कौन सा ओएस यूज़ कर रहा है, कौन सा प्लेटफॉर्म है, रैम कितनी है, सीपीयू कितनी है, वो ब्राउज़र कौन सा यूज़ कर रहा है, और आपको यहाँ पर उसकी पब्लिक आईपी भी मिल जाएगी। तो ये इन्फॉर्मेशन भी बहुत ही काम की है। अभी मान लीजिए आपको लगता है कि वो जीपीएस लोकेशन सही नहीं है, तो आपके पास टारगेट की पब्लिक आईपी है और आईएसपी की भी इन्फॉर्मेशन है, तो आप इस इन्फॉर्मेशन को साइबर सेल को शेयर कर सकते हैं, तो वो आईपीडीआर की मदद से टारगेट की लोकेशन तक पहुंच सकते हैं। तो बताइए दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी? ये इन्फॉर्मेशन आपकी काफ़ी हेल्प कर सकती है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और यदि आप इस तरह के ट्रिक्स और देखना चाहते हैं तो आप मेरे cyber tube dot net website की वीडियोस को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको यहाँ पर प्रैक्टिकली काफ़ी कुछ जानने को भी मिलेगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ethical hacking और cyber security से जुड़ी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रखिएगा ताकि आप मेरी कोई भी नई वीडियो आए वो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी किसी नए वीडियो के अंदर। वीडियो को ज़्यादा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।